हेलो दोस्तों, the Rewas gallery में आपका स्वागत है। Sushma Swaraj एक महान वक्ता, प्रखर भारतीय राजनीतिज्ञ व भारत की पूर्व विदेश मंत्री थी। उनका जन्म 14 फरवरी 1952 को अंबाला छावनी, हरियाणा में हुआ था। उनके पिता हरदेव शर्मा और माता लक्ष्मी देवी जी थी। उनके पिता राष्ट्रीय सेवक संघ के एक प्रतिष्ठित सदस्य थे। उन्होंने राजनीति विज्ञान और संस्कृत के साथ बीए में ग्रेजुएशन की थी। पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ से एलएलबी में डिग्री की पढ़ाई के बाद सर्वोच्च न्यायालय में वकालत की थी। Sushma Swaraj ने 1970 में एक छात्र नेता के रूप में अपना राजनीतिक करियर की शुरुआत की और आपातकाल का पुरजोर विरोध किया। बाद में वे भाजपा में शामिल हो गईं। वे सात बार संसद सदस्य के रूप में और तीन बार विधानसभा सदस्य के रूप में चुनी गईं और 2014 में वह नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली एनडीए वन सरकार में विदेश मंत्री बनी। उन्होंने आम आदमी को विदेश मंत्रालय से जोड़ दिया। वह सिर्फ एक ट्वीट पर विदेश में फंसे किसी भी भारतीय की मदद के लिए तुरंत सक्रिय हो जाती थीं। स्वराज को हरियाणा सरकार में सबसे युवा कैबिनेट मंत्री होने का श्रेय तथा हरियाणा राज्य विधानसभा द्वारा सर्वश्रेष्ठ स्पीकर का पुरस्कार भी प्राप्त है। दिल्ली की पहली मुख्यमंत्री और देश में किसी राष्ट्रीय राजनीतिक दल की पहली महिला प्रवक्ता होने का श्रेय भी Sushma Swaraj को दिया जाता है। वो पहली एकमात्र महिला सांसद हैं जिन्हें आउटस्टैंडिंग पार्लियामेंटेरियन अर्थात उत्कृष्ट सांसद का पुरस्कार भी प्राप्त है। विभिन्न भाषाओं के ज्ञान के साथ साथ वह प्रखर और ओजस्वी वक्ता, प्रभावी सांसद और कुशल प्रशासक थीं। स्वराज की तारीफ हर राजनीतिक दल के लोग करते थे और जब वे संसद में बोलती थीं तो सभी उन्हें गंभीरता के साथ सुनते थे। उनका विवाह उच्चतम न्यायालय के वरिष्ठ अधिवक्ता स्वराज कौशल से हुआ था, जो 1990 से 1993 तक मिजोरम के राज्यपाल रहे। कौशल भी 1998 से 2004 तक संसद सदस्य रहे। स्वराज को उत्कृष्ट सांसद का पुरस्कार भी प्राप्त है। खराब सेहत की वजह से उन्होंने 2019 में लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ा, पर अंतिम समय तक उन्होंने पार्टी की अखिल भारतीय सचिव और आधिकारिक प्रवक्ता की जिम्मेदारी निभाई। 6 अगस्त 2019 को नई दिल्ली में उनका देहावसान हुआ था।
भारत सरकार ने उन्हें मरणोपरांत अद्वितीय लोक कार्य के लिए पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया है। धन्यवाद।